हेलो दोस्तों स्वाध है आपका दिमार्केटिंग वहल में मेरा नाम है विशेग दोस्तों आज वीडियो का माई टॉपिक है यहां पर यूटूब वीडियो में किसी एक्साइट का लिंक के इस तरीके से एड कर सकते हैं तो यहां पर लिंक को आड करने के तीन तरीक होते हैं मैं आपको दो डिफरेंट चैनल और दूसरा होगा जो कि मॉनिटाइस नहीं है तो चलिए, अब यह सबसे पहला चानल आप जो देख रहे हैं, यह है TechFingers, यह मेरा एक नया चानल है, जिसमें मैं अन्बोक्सिंग और इनकी वीडियो दालता हूं और रिव्यूस के, तो यहाँ पर एक वीडियो है, जैसे यह वाला वीडियो में एक बार उपन कर देता हूं, यह चानल अभी monetized नहीं हुआ, यानि कि YouTube Partner Program में अभी यह चानल नहीं है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, कि मेरा जो टाइटल है, और यहाँ पर description है, जो पहला option है हमारे पास, वो है कि हम description में अपने link को enter कर सकते हैं, और अब यहाँ पर अगर आप देखोगे, तो मेरे यहाँ पर काफी सारे links है, ठीक है, अगर मालो कि मेरा को एक main link है इसमें से, इसके मालो कि अगर यह first वाला जो है, अगर मेरा एक main link है, तो मुझे इस link को, अगर मैं ऐसा कर दूँ कि इस title के बाद, अगर मालो कि मैं एक और line यहाँ पर लिख देता हूँ, अगर मैं यह दो- यूटूब पर, यह वही वीडियो है, जो मैंने अभी open कर रहा है, यहाँ आप देख सकते हैं, मेरा जो पहला link है, आपको show हो रहा है, क्योंकि first line के बार directly मैंने अपना यह link डाल रखा था, लेकिन अब क्या हुआ, कि यह वाला link है, इसको मैंने तीन line के बार डाला, तो ऐस इसको second line में, या third line में डालना है, कभी भी आपको गलती से भी यह काम नहीं करना है, कि या fourth या fifth line में अपने link को डाल रहो, ऐसा आपको नहीं करना है, अगर एक से जाधा link अगर आपकी पास है, तब तो आपकी मजबूरी है, कि आपको तीसरा चोते line में तो सारे links नहीं ड इस तरीके से आप इस link को enter कर सकते हो, और यहाँ पर आप सोचोगे कि यार, क्यों ना first line में लगता है, guys, first line में रखने से क्या होगा, कि जब हम कोई YouTube पे कुछ भी search करते हैं, ठीक है, जैसे for example, अगर मैं अभी आपको search करके दिखाओ, यह वाला keyword है, अगर मैं यहाँ पर search क description है, अगर आप link डाल दोगे description के पहले line में, तो यहाँ आपको description दिख रहा है, यहाँ पर link दिख जाएगा, और इससे क्या होगा कि काफी सारे users है, वो आपकी वीडियो को play ही नहीं करेंगे, क्योंकि उन्हें समझ भी आ जाएगा, कि यह बंदा सिर्फ और से promotion कर रहा है, इसके content में कोई दम नहीं है, तो इसलिए आपको कभी भी link अपने पहले line में नहीं डालना है, description में, हमेशा उसे second line में या third line में ही रखना चाहिए, third line के बाद भी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि show more पे click करने के बाद ही वो links लोगों को दिखते हैं, तो आदे लोग, आदा मेरा main link है, वो यहाँ पर show हो रहा है, तो इस तरीके से आपका link show होना चाहिए, अब ये तो था हमारा पहला option, कि हम description में अपने link को share कर सकते हैं, अब दूसरा option रहता है, वो हमारे पास है, कि हम यहाँ पर अपने link को cards में और end screen में हम share कर सकते हैं, तो अब मैं आपको बतात YouTube Partner Program को join नहीं किया है, जब तक मैं YouTube Partner Program में join नहीं होता हूँ, तब तक मैं यहाँ पर option नहीं मिलेगा link का, तो मैं इसको एक बार बंद कर देता हूँ, अब end screen चेक कर लेजे, तो end screen में जब हम में जाओंगा elements पे, यहाँ पर भी मेरा link वाला option है, वो disabled है, क्योंकि channel YouTube Partner Program में न channel से, तो अब आपको मैं यहाँ पर difference दिखाता हूँ, अगर मैं यह एक video open कर देता हूँ, यहाँ पर उसके बाद यहाँ में जाओं cards में, तो आप देख सकते हो, यह मेरा link का option है, यहाँ पर enabled है, तो मैं यहाँ पर plus पर click कर दूँगा, plus पर click करते हैं, यह मुझसे बोलता है कि मेरे जो भी external links है, वो adwords policies को, और YouTube ads policies को, YouTube community guidelines policies को fulfill करने चाहिए, कोई भी ऐसे links जो इन चीज़ों फुल्फिल नहीं करते हैं, अगर आप उसे add करते हो, तो आपका जो feature है, उसको बंद कर दिया जाएगा, क्या फिर आपके channel को भी terminate करा जा सकता है, अगर आप sure हो कि आपक इसे hover करते हो, तो आप में लिखा हो आ रहा है, add info card linking to an external website, अगर आप external website लिंक आड करना चाहते हो, तो आप इस option से add कर सकते हो, और ये था cards का option, अब मैं आपको बता हो, end screen में चीज़ आप कैसे कर सकते हो, अगर मैं जाओं कि यहाँ पर end screen में, और यहाँ पर मैं पास option मिल दियान रखना है, हमेशा एक वीडियो, वीडियो का मतलब आपको एक end screen में एक वीडियो का thumbnail add करना ही पड़ेगा, क्योंकि इसके बिना आप कोई दूसरा end screen add नहीं कर सकते हो, तो अगर आप अपने वीडियो में end screen add करना पसंद नहीं करते हो, तो आप link भी नहीं डाल यहां पर मेरे पास एक specific वीडियो अगर मुझे उठाना हा, तो कोई भी specific वीडियो में उठा सकता है, कि यह उठा लूँगा, और यहां पर add कर दिया, तो इस तरीके से आप end screen लगा सकते हो, और end screen लगाने के बाद आप जो चाहे, link add कर सकते हो, और अगर आप को कोई दूस पूछ सकते हो, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like जरूर कर दे क्योंकि इससे मुझे आगी और वीडियो में बनाने की motivation मिलती है, दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवार, तो दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवार,